कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए photonics को और करें अपने TGT and PGT physics का सपना साकार। Download the app now.
तो लेवल टू जो है फिजिक्स का वो हम स्टार्ट कर चुके थे, जिसके अंदर में पहला टॉपिक हम पढ़ रहे हैं इलेक्ट्रोस्टैट। और इलेक्ट्रोस्टैट में मैंने बेसिक आपको जो टर्मिनोलॉजी जो यहाँ पर यूज करते हैं वो सारी बता दी थी। और इलेक्ट्रॉन जो चार्ज हम यूज करते हैं उसके बेसिस के ऊपर में हम तीन तरीके से अपने पूरे इन चैप्टर्स को डिफाइन करते हैं। उसके बारे में मैंने पिछले लेक्चर में आप लोग को बताया, रेस्ट में कांस्टेंट वेलोसिटी हो तब, और एक्सेलरेशन जब उसके अंदर में आ जाता है चार्ज के अंदर में, तो किस तरह से हमारी जो थ्योरीज हैं, जो हमारे कॉन्सेप्ट्स हैं, वो डील करने होते हैं। तो बेसिकली अभी हम जो पढ़ने वाले हैं वो पढ़ेंगे हम रेस्ट के ऊपर में। अगर हमारे पास में कोई चार्ज रहता है तो वो बेसिकली इलेक्ट्रिक फील्ड जो है वहां पर डेवलप करेगा, और इलेक्ट्रिक फील्ड के बेसिस पे क्या क्या चीजें हमें देखनी पड़ती हैं उन्हीं के बारे में जो है इन्फॉर्मेशन आप लोग को मिलने वाली है। ध्यान रहे कि मैं बिल्कुल बेसिक टू जो एडवांस लेवल तक की हमारी चीजें होंगी, चाहे मैं कूलम्ब्स लॉ पढ़ा रहा हूँ, चाहे मैं इलेक्ट्रिक फील्ड पोटेंशियल या जो भी पढ़ाया जाएगा आपको, हर तरह के न्यूमेरिकल्स प्लस में जो भी थ्योरी के छोटे छोटे पोस्टुलेट्स बन सकते हैं वो सारे के सारे यहाँ पर कवर करवाए जाएंगे। तो यहाँ पर आप लोगों ने कूलम्ब्स लॉ की बात करी। कूलम्ब्स लॉ में सभी को इसकी डेफिनेशन जो है बहुत अच्छे से आती है, लेकिन कुछ चीजें हैं जो मैं आप लोगों को यहाँ पर जो है अलग से बताना चाहूंगा। देखिए, कूलम्ब्स लॉ की जरूरत क्यों पड़ती है। जैसे हम फिजिक्स की बात करते हैं तो कुछ ना कुछ हमें नियम मानने पड़ते हैं। जैसे ग्रेविटेशन की बात करें तो ग्रेविटेशन में आपने बोला कि दो ऑब्जेक्ट्स हैं वो एक दूसरे को हमेशा अट्रैक्ट करती हैं, कभी भी वो एक दूसरे को रिपेल नहीं करती। तो ये कहाँ से चीजें निकल कर आती हैं? तो ऐसे ही लॉज जो बनाए जाते हैं और जिसको हमें क्या करना पड़ता है, मानना पड़ता है, यानी कि नियम है जिनको हमें क्या करना पड़ेगा, मानना पड़ेगा। तो यहाँ पर बोला गया कूलम्ब्स जो था, जब आपके पास में दो चार्जेस हैं, चार्जेस इन द सेंस की हवा में लटके हुए मैंने पकड़ा और यहाँ पे रख दिया, ऐसा कुछ है नहीं भाई। जनरल भाषा में आप ये समझो कि मान लो मेरे पास में ये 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 ऑब्जेक्ट है और दूसरा मान लेते हैं कि एक और ऑब्जेक्ट मैं लेकर आता हूँ ये वाला, इन दोनों को मैं रब करता हूँ और रब करने के बाद में पास मैंने रख दिया, तो इसके ऊपर में कुछ चार्ज था, इसके ऊपर में कुछ चार्ज है। तो ये जो डॉट्स दो बने हुए हैं, इन दो बॉडीज को आप मान के चलेंगे, विजुअलाइज ये करेंगे कि जब भी मैं चार्ज बोलूँ तो कोई ना कोई बॉडी रखी हुई है, चाहे आपका पेन हो, चाहे आपका कॉपी हो, चाहे आपके जो कॉम्ब हो, यानी कि इसके बाद में चाहे कुछ भी बॉडी आपके आसपास में है, तो आप उसको ये मान के चलेंगे कि आप उसके ऊपर में चार्ज डेवलप कर रहे हैं। पहली चीज यही आपके दिमाग में आनी चाहिए। इससे आपकी क्लैरिटी आएगी टॉपिक्स को लेके, थोड़ी सोच डेवलप होगी कि चार्ज जो है वो कोई हवा में उड़ता हुआ कोई ऐसी वैसी चीज नहीं है, हमें किसी ना किसी बॉडी के ऊपर में वो डेवलप करनी पड़ती है। तो मैंने दो बॉडीज ली, एक मार्कर और एक पेन, वो मैंने यहाँ पर रख दिया उनको चार्ज करके, ठीक है। तो यहाँ पर बोला गया कि जब भी ये दो चार्जेस है तो इनके बीच में इंटरेक्शन होगा। इंटरेक्शन का मतलब है कि वो या तो अपने आप को रिपेल करेंगे एक दूसरे से, या फिर वो क्या करेंगे, एक दूसरे की तरफ में अट्रैक्ट करेंगे। तो इन दोनों बेसिस के ऊपर में यहाँ पर जो कहानी पढ़ाई जाती है वो जो नियम बताएगा कि वो चार्ज हमारे पास में अट्रैक्ट करेंगे या रिपेल करेंगे और कितनी फोर्स से करेंगे और किस तरफ करेंगे। देखो दो चीज आती हैं कि एक तो उसके पास में मैग्नीट्यूड होगा, दूसरी उसकी डायरेक्शन होगी। तो ये दोनों चीजें हमें बतानी पड़ेंगे कि भाई किस कितने मैग्नीट्यूड का होगा, कितनी फोर्स उसके ऊपर में लगेगी और साथ में किस डायरेक्शन में उस चार्ज के ऊपर में इंटरेक्शन होगा, यानी कि रिपेल करेंगे या फिर अट्रैक्ट करेंगे। तो इसीलिए कूलम्स ने कहा कि भाई आपको दो चार्ज पकड़ के रख लिए, मान लो ये वाला और एक चार्ज ही हो गया Q1 और Q2। अब जो पॉइंट बताने जा रहा हूँ बहुत ही क्रूशियल पॉइंट है, आपको आगे तक आगे तक काम आने वाला पॉइंट है। देखो मुझे ये निकालना है कि इस चार्ज के ऊपर में फोर्स कैसे लगेगा। तो जिस भी चार्ज से आपको निकालना है, जिस भी चार्ज से आपको निकालना है उसको क्या कर लो, पकड़ लो, यानी कि इसको कर लो आप स्टेशनरी, और इसके कारण किसी अदर चार्ज के ऊपर में आपको इफेक्ट देखना है। तो यहां पर अगर मान लो ये पॉजिटिव चार्ज था, ये पॉजिटिव चार्ज था, तो मुझे इफेक्ट इसकी वजह से देखना है। तो अब इसको हमने बिल्कुल स्टेशनरी कर लिया, यानी पकड़ के रख लिया। तो अब ये जो चार्ज जिस डायरेक्शन में भागेगा वही उस फोर्स की डायरेक्शन होगी। बहुत से लोग फोर्स की डायरेक्शन को लेकर कंफ्यूजन में रहते हैं कि फोर्स इस डायरेक्शन में दिखाएं या फिर इस डायरेक्शन में दिखाएं। हालांकि दिखाने का तरीका उनका सही होगा, लेकिन किसके रिस्पेक्टिव में हमें दिखानी है, तो उसके लिए आपको ये कहानी बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर होनी चाहिए कि जब भी आपको दो चार्जेस के बीच में इंटरेक्शन निकालना है, फोर्स की डायरेक्शन निकालनी है, तो जिस भी चार्ज के कारण अदर पे निकालना है तो उसको आप लो पकड़, यहाँ पर बिल्कुल स्टेशनरी कर दो। अभी मान लो इस डायरेक्शन में भाग रहा है तो फोर्स की डायरेक्शन इधर होगी, पॉजिटिव है तो, नेगेटिव हुआ तो ये कहाँ आएगा, इस डायरेक्शन में आएगा, यानी कि फोर्स की डायरेक्शन आपकी इस तरफ में हो जाएगी। अब मैं इसके रिस्पेक्ट में बात किया तो ये फोर्स मान लो इसको इधर धकेलने की कोशिश करेगा। अब दूसरे केस में हमने क्या किया, इस वाले को फिक्स कर दिया, इसको हमने फिक्स कर दिया, और इसके रिस्पेक्ट में मैंने देखा तो ये फोर्स की डायरेक्शन कहाँ लगा रहा है, इस तरफ में लगा रहा है, यानी कि चार्ज को जो है इस तरफ धकेलने की कोशिश करेगा। लेकिन जब आप यहाँ पर पूरी कहानी देखेंगे तो आपने देखा कि दोनों के दोनों चार्जेस की जो एक्सेलेरेशन है, पॉइंट टू बी नोटेड, दोनों का जो एक्सेलेरेशन है वो सेम है। अब ये एक्सेलेरेशन कहां से कहानी आ गई भाई, तो आप ध्यान दीजिए, जब मैं आपको प्रॉपर्टीज की बात कर रहा था, चार्ज की प्रॉपर्टीज को बात कर रहा था, तो चार्ज में मैंने बोला था कि इलेक्ट्रॉन के पास में प्रोटॉन हो चाहे न्यूट्रॉन हो, मेरे पास सभी के पास में एक मास होता है। तो ये चार्ज के साथ साथ में अपने पास में एक मास भी रखता है, एम वन मास, और ये दूसरा जो है ये भी अपने पास में एक मास रख रहा है, लेट us सपोज इसका मास है एम टू। तो मासेज होने के कारण में इनके ऊपर में जब आप फोर्स लगा रहे हैं तो फोर्स की वजह से एक्सेलेरेशन आएगा, because we know the force is equal to mass into में एक्सेलेरेशन। ये कहानी आप लोगों ने मैकेनिक्स के अंदर में बहुत अच्छे से पढ़ी है। तो यहाँ पर एक्सेलेरेशन की जो कहानी आती है, फोर्स डिवाइड बाय मास। अगर बॉडी के पास में मास है तो डेफिनेटली उसके अंदर में एक एक्सेलेरेशन आएगा अगर उसके ऊपर हमने कोई फोर्स जो है वो लगाई है। तो यहां से देखा कि जब ये फोर्स लगा रहा था इसके ऊपर में तो बॉडी मूव करना शुरू किया, क्योंकि उसके पास में मास था तो उसकी वेलोसिटी के अंदर में चेंज आया। एक्सेलेरेशन बेसिकली यही तो होता है कि उसकी वेलोसिटी के अंदर में क्या चेंज आ रहा है, तो वेलोसिटी में चेंज आया।
जब यहाँ से आपने निकाला तो इस बॉडी की जो एक्सेलेरेशन था उसके अंदर में चेंज आया, उसकी वेलोसिटी के अंदर में चेंज आया। तो हम ये कह सकते हैं कि बॉडी के अंदर में क्या आ गया कि एक्सेलेरेशन आ गया, और मेजर क्या आ गया तो दोनों बॉडीज का एक्सेलेरेशन था वो क्या आ गया हमारे पास में सेम आ गया। अगर दोनों का एक्सेलेरेशन सेम आ गया है क्योंकि इक्वल फोर्सेज हमने वहां पर क्या करी है, कंप्लाई करी है इक्वल फोर्सेज, let us suppose दोनों के मासेज को हम बराबर मान लेते हैं कि m1 that will be equal to m2 that will be equal to m। हमारे पास में ये सिचुएशन अगर हम क्रिएट करके चलते हैं देन F12 यानी कि force on one due to two equal to force on two due to one, ये दोनों क्या हो गई हैं एक दूसरे के इक्वल एंड अपोजिट हो गई, यानी कि एक दूसरे की तरफ में ये इधर लगा रहा है, ये इधर फोर्स लगा रहा है, तो हमारे पास इक्वल फोर्सेज है। इनके मैग्नीट्यूड की अगर मैं बात करता हूं तो दोनों के मैग्नीट्यूड सेम हो गए। तो ये बोला गया कि भाई जो ये फोर्स लगती है, यानी कि कूलम लॉ से हमें ये पता चला कि एक फोर्स तो दोनों के बीच में लग रही है, और इस फोर्स से हमें फायदा क्या हुआ कि ये दोनों हमारी जो नेट फोर्स की कहानी देखेंगे तो एफ नेट इस पूरे आइसोलेटेड सिस्टम के अंदर में कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। और अगर एफ नेट कहीं पर जीरो होता है तो आपने जब मैकेनिक्स पढ़ रहे थे तो एक चीज पढ़ी होगी कि when we have the F net is equal to zero तो मोमेंटम जो होता है एम वी वो क्या होता है, कांस्टेंट होता है। जब किसी सिस्टम के ऊपर में आपने नेट फोर्स जो है जीरो लगा रखी है तो वहां पर मोमेंटम जो होता है वो क्या होता है, कंजर्व हो जाता है, यानी कि थ्रू आउट आप m one v one equal to m two v two की तरह इसका यूज करके अपने न्यूमेरिकल्स को जो है वो यूज कर सकते हैं, उसके अंदर में आप इसको सोल्व आउट कर सकते हैं। चलिए इस कहानी को थोड़ा सा और एक न्यूमेरिकल के साथ में मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा। वैसे तो जो थ्योरी थी इसकी वो यहाँ पर खत्म होती है, अब कुछ पोस्टुलेट्स होंगे उनके ऊपर मैं एक एक पॉइंट आउट करते हुए उनको समझाने की कोशिश करूंगा। पहले क्वेश्चन कर लेते हैं। एक टू कूलम का चार्ज है, एक फोर कूलम का चार्ज है। किसी एग्जाम के अंदर में ये क्वेश्चन आएगा तो बहुत डिफिकल्ट लेवल आप लोगों को ये लगेगा, क्योंकि आपने कभी इस तरह के क्वेश्चंस को अलग तरीके से सोचने की कोशिश नहीं करी, जो तरीका मैं अभी आप लोगों को बताने जा रहा हूँ। अभी यहाँ पर ये बोला गया कि ये चार्ज जो मेरे पास में टू कूलम है, ये चार्ज हमारे पास में four coulomb, and they are free to move, यानी कि दोनों को हमने फिक्स नहीं किया हुआ है। अगर इन दोनों पे फोर्स लगेगी तो ये एक दूसरे को क्या करेंगे, मतलब रिपेल करने की कोशिश करेंगे डेफिनेटली, क्योंकि we have the positive charge both. अब ये पूरे सिस्टम को मैंने पकड़ा हुआ था, अब क्या करता हूँ, इस सिस्टम को मैंने रिलीज कर दिया। और एक चीज और इसके अंदर में नोट कर लीजिए, ये जो था इसका वेट है टू के जी और इसका वेट है मान लो फोर के जी, हमारे पास में दो बॉडी थी। अब मैंने क्या कर दिया, इस पूरे सिस्टम को रिलीज कर दिया, रिलीज्ड। तो आपको ये बताना है कि अगर ये मेरा कुछ देर के बाद में जब मैं इसको ऑब्जर्व कर रहा हूँ फोर कूलम को, तो इस पॉइंट पर पहुंचकर इसकी जो वेलोसिटी है वो हो गई है let suppose ten metre per second, ten metre per second हो गई है। तो इधर ये जो चार्ज इस तरफ में मूव कर रहा होगा, क्योंकि आपको पता है कि इसके ऊपर में फोर्स इधर लगेगी, इसके ऊपर में फोर्स इस डायरेक्शन में लगने वाली है, तो जब यहां पर पहुंचेगा तो आपको ये v बताना है। पहला क्वेश्चन तो ये, फाइंड v।
When four K G have या four coulomb have ten metre per second velocity. पहली कहानी तो ये बतानी है आपको। दूसरी कहानी ये बतानी है कि ये मान लो अगर मेरे पास में चार्ज जो है यहाँ पर, ये यहाँ से मान लेते हैं कि टू मीटर दूरी पर चला गया, तो आपको ये फाइंड आउट करना है कि ये कितनी दूरी पर जो है वो चला गया होगा। यानी कि ये अगर दो मीटर इधर गया है अपनी ओरिजिनल पोजीशन से, तो अब ये कितना इधर चला गया होगा। कर लेंगे इस क्वेश्चन को सोल्व या मैं करके दिखाऊं? चलो सोल्व करते हैं इसको। देखो अभी आपने कहानी देखी कि टू कुलाम और फोर कुलाम के चार्जेस हैं, एक के ऊपर में फोर्स इधर लगा, एक के ऊपर में फोर्स इधर लगा, दोनों इक्वल एंड अपोजिट फोर्सेस हैं, ये तो कंफर्म हो गया। तो अगर मैं ये कहूं कि F one two equal to F two four two equal to F two four, यानी कि दो चार पे लगने वाला फोर्स दो की वजह से, दो पे लगने वाला फोर्स चार की वजह से इक्वल है, क्योंकि इक्वल एंड अपोजिट फोर्सेस लगा रहे हैं, न्यूटन के थर्ड लॉ को ये फॉलो कर रहे हैं। तो इस केस के अंदर में मैंने मोमेंटम आपको क्या बताया था, कंजर्व होता है। तो कंजर्व होता है तो आप ये बोल सकते हैं कि P will be conserve, यानी कि मोमेंटम जो है वो क्या रहेगा इस केस के अंदर में, कंजर्व रहेगा। और अगर कंजर्व है तो आप ये कह सकते हैं कि P initial that will be equal to P final, दोनों क्या रहेंगे, P initial that will be equal to P final इस केस के अंदर में रहने वाला। तो यहाँ से आप इसको सोल्व करें, P1 क्या आएगा हमारे पास इनिशियल लेवल पे जो था, यानी कि इस वाले का जो है वो रहेगा हमारे पास, इस केस में आ जाएगा फोर इंटू में ten that will be equal to two into में v that will be equal to twenty metre per second. देखो P initial तो हमारे पास में क्या है, जीरो है। P final क्या था हमारे पास, P final की कहानी मैंने ये लिख दी आपके सामने, फोर इंटू में टेन क्या हो गया इसके अंदर में, हाँ ये प्लस आ जाएगा ना P final हमारे पास में, और ये इक्वल टू क्या हो जाएगा, जीरो। इक्वल टू जीरो क्यों बोला गया, क्योंकि इनिशियली कोई वेलोसिटी नहीं थी उसके पास में, तो इनिशियल हमारे पास में जीरो हो गया। फाइनल मैंने इसका क्या किया, फोर के जी इंटू में टेन वाला ये हो गया, प्लस में टू इंटू में वी ये कर दिया मैंने, और जब आप इसको सोल्व करेंगे तो आपके पास आएगा forty that will be equal to minus two V आ गया। माइनस टू वी आने से क्या हुआ, v that will be equal to minus twenty metre per second. अब ये माइनस क्या बता रहा है, यहाँ पर वेलोसिटी की बात कर रहे हैं, तो वेलोसिटी देखो अगर मैं टेन इधर पॉजिटिव मान रहा हूँ तो ये इसके अपोजिट डायरेक्शन में जा रहा है, तो इससे भी हमें पता लगा कि दो फोर्स इसके केसेस में लग रही है वो रिपल्सिव फोर्स जो है एग्जिट हुई है। अगर एक पॉजिटिव डायरेक्शन में जा रहा है तो दूसरा क्या करेगा, नेगेटिव डायरेक्शन में चला जाएगा। तो काफी अच्छे क्वेश्चन है इस तरह की आपके एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन है, और जब ये एग्जाम के अंदर में आता है तो थोड़ा दिमाग घूम जाता है कि कैसे हम इन चीजों को एनालिसिस करें। तो उस केसेस में आपको घबराना नहीं है, अपने इसकी कॉन्सेप्ट को ध्यान रखना है कि जो मोमेंटम है वो क्या रहता है, कंजर्व रहता है, यानी कि P initial that will be equal to P final यहाँ पर बना रहेगा। अब बात आई दूसरी की एक्स कैसे कैलकुलेट करें, तो इसके लिए सेंटर ऑफ मास का हमारे पास में तरीका होता है, और वो ये कहता है कि जो एम वन इंटू में एक्स वन है, जितना एम वन मास ने मूव किया जितने डिस्टेंस है वो इक्वल होता है एम टू एक्स टू। ये कब केसेस के अंदर में, जब हमारे पास मोमेंटम कंजर्व होता है, तो आप ये सिचुएशन जो है वो इसके अंदर में एग्जिट कर सकते हैं। तो एम वन कितना चला है, एम वन अगर मैं फोर के जी को मान रहा हूँ तो फोर इंटू में two that will be equal to ये हो गया टू इंटू में एक्स टू।
इसको x2 मान लो, तो यहाँ से x2 कितना आ गया, दो से दो कैंसिल हो गया तो फोर मीटर। अगर ये हमारे पास में चार दो मीटर चला है तो ये कितना चलेगा, ये चल गया हमारे पास फोर मीटर। तो this is the right answer of this question. तो छोटी छोटी आपको जो चीजें हैं वो जो है ध्यान रखनी पड़ेंगी, इस तरह के कॉन्सेप्ट्स को भी आप डील करते हुए चलेंगे। अच्छा, ये तो कहानी मैंने आपको बताई है कि भाई चार्ज के अंदर में आ, कैसे आप इसके मैग्नीट्यूड के वाइज इन चीज़ों को जो है रिलेट कर सकते हैं। तो मैं थोड़ी सी बात जो है इसके डायरेक्शन के ऊपर मैं बात कर लेता हूँ। अभी इतने सिनेरियो से आपने देखा कि फोर जो है वो अपने आप में एक एक्शन रिएक्शन पेयर है, ठीक है भाई, दोनों एक दूसरे के अपोजिट चलिए। और ये किस पे लगता है, टू डिफरेंट बॉडीज पर लगता है। मैंने जब मैकेनिक्स आपको पढ़ाई थी, एनएलएम पढ़ाया था, तो बहुत डीप में जाके न्यूटन का जो थर्ड लॉ है उसको समझाने की कोशिश करी थी। फर्स्ट और सेकंड तो नो डाउट हर किसी को अच्छी समझ में आ जाता है। थर्ड लॉ को समझने के लिए आपको बहुत डेप्थ में जाना पड़ेगा। पहले ये समझना पड़ेगा कि दो डिफरेंट बॉडीज क्या होती है। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखे हैं तो जाके भाई अपने कोर्स के अंदर में जहां पर भी आप एनरोल हैं वहां पर जाकर उसको देखिएगा। और जो फर्स्ट टाइम इन वीडियोज को देख रहे हैं तो अपने photonics ऐप जाकर डाउनलोड कर लीजिएगा, वहां पर हमारा कंप्लीट कोर्स जो है वो चल रहा है आपके वन डे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए। तो ये लगता है दो बॉडीज के ऊपर में, ठीक है। और तीसरा जो लगता है वो लगता है अपोजिट डायरेक्शन में। कहाँ लगता है ये? अपोजिट डायरेक्शन में लगता है। अब किसी बच्चे के दिमाग में ये आया, अच्छा ये बॉडीज हैं दो बॉडी अपोजिट डायरेक्शन में, ठीक है, एक्शन रिएक्शन पेयर फोर्स लगेगा, हो गया, एक्शन रिएक्शन पेयर भी लगेगा, दो डिफरेंट बॉडीज भी मैंने ले लिए, और तीसरा जो है वो फोर्स अपोजिट डायरेक्शन में लगना है। तो जरूरी थोड़ा ना भाई अपोजिट डायरेक्शन ऐसे ही हो, अपोजिट डायरेक्शन ऐसे भी तो हो सकती थी, ये बॉडी इधर जा रही है, ये बॉडी इधर चली गई है, ये भी तो अपने आप में अपोजिट फोर्सेस ही तो हैं। तो इसमें हमारा जो है थोड़ा सा जो कूलम्ब्स लॉ है वो फेल हो जाता है। तो उसके लिए वहां पर एक और स्टेटमेंट दी जाती है कूलम्ब्स लॉ के अंदर में, क्योंकि बच्चे का दिमाग है भाई वो सोच सकता है ऐसे भी हमारे पास, क्योंकि आपने तो बोल दिया अपोजिट डायरेक्शन के अंदर में जाती है, तो इस चीज को सिग्निफाई करने के लिए एक स्टेटमेंट इसके अंदर में जोड़ दी जाती है कि forces lies along the line, force जो है वो along the line, along the line joining two charges, joining two charges. तो ये पॉइंट आपको बहुत ही क्रूशियल रहेगा इन सब चीजों के अंदर में, क्योंकि फोर्सेस की डायरेक्शन को डिफाइन करना ही हमारे कूलम्ब्स लॉ का सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, जिसको कूलम्ब्स लॉ के अंदर में फोर्स की डायरेक्शन डिफाइन करनी आ गई है। बट देखो कूलम्ब्स जो है उसका तो एक फॉर्मूला है, तो फॉर्मूला सिर्फ हमारे पास में न्यूमेरिकल बेसिस को, तो दो चार्जेस के ऊपर में ये हमारी फोर्सेस लग रही है, तो यहाँ से आपको ध्यान रखना है कि लाइन ज्वाइनिंग जो दो चार्जेस की रहेगी उसी के ऊपर में ये फोर्सेस लगेंगी, और ये क्योंकि चार्ज के सेंटर टू सेंटर लग रही है तो आप ये कह सकते हैं कि ये फोर्सेस कैसी हैं, सेंट्रल फोर्सेस हैं। तो कई बार क्वेश्चन आप लोगों से पूछा जाता है कि जो कूलम्ब्स लॉ है या फिर जो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स है वो किस तरह की फोर्स होती है, वो सेंट्रल फोर्सेज होती है। देखो जो मैकेनिक्स सिर्फ हमारा इलेक्ट्रोस्टैट तो एक फॉर्मूला देगा, कूलम्स लॉ तो सिर्फ एक फॉर्मूला देगा, लेकिन फॉर्मूले के बाद में जो हमारे पास में बचता है वो पूरा का पूरा मैकेनिक्स होता है। आपका वेक्टर कैलकुलेशन होगा, फ्रिक्शन वगैरह का यूज करेंगे, तो डिफरेंट डिफरेंट वेरिएशन में आप लोग को इन क्वेश्चंस के अंदर में डालने की कोशिश करूंगा। अब यहाँ पर बात हुई हमारे पास कूलम्स लॉ की। अब मैं छोटी छोटी चीजें इसको थोड़ा वेक्टर रिप्रेजेंटेशन के अंदर में भी आपको करके दिखा देता हूँ, या जो फोर्स है उसको हम कैसे किस फॉर्मूले से कैलकुलेट करेंगे। आप सभी ने उस फॉर्मूले को पढ़ा है, क्योंकि हमने देखा कि जो हमारी फोर्सेज हैं दो चार्जेस के बीच में वो इक्वल एंड अपोजिट होती हैं, और ये देखा गया, पूरा ऑब्जर्व किया गया कि ये जो चार्जेस हैं उनके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती हैं, उनके मैग्नीट्यूड की बात करें, और इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होती है आर स्क्वायर से, क्योंकि यहाँ पर आप देख रहे हैं कि ये आर स्क्वायर है, यानी कि लीनियर वेरिएशन यहाँ पर नहीं होता है, नॉन लीनियर वेरिएशन होता है फोर्सेस का। जैसे जैसे आप दूरी को बढ़ाते चलेंगे तो वहां पर जो वेरिएशन वो ज्यादा होता चलेगा, नॉन लीनियर तरीके से वहां पर वेरिएशन है वो टेक प्लेस करेगा। तो जब इसको सोल्व किया गया, आप इन दोनों क्वांटिटीज को लेकर आएंगे तो इन दोनों को जोड़ने की कोशिश करेंगे तो F Q one Q two divide by R square आएगा। और जो के है इसकी वैल्यूज आप सभी ने जानी है कि ये जो वैल्यू है इसके मैग्नीट्यूड की बात कर रहा हूं मैं, ये तो सबको पता होगा ना, वेक्टर के ऊपर में मैंने दो मॉडल्स लगा दिए तो मतलब इसके मैग्नीट्यूड की कहानी चल रही है, क्योंकि आगे मैं इसकी वेक्टर रिप्रेजेंटेशन भी आप लोगों को शो करूंगा, तो सिर्फ क्या करूंगा, ये जो बाहर की मॉडल्स है इसको हटा दूंगा, इसलिए अभी कॉमन बनाने के लिए मैंने इसके साथ में मॉडल्स लगा दिया है। ओके, इस के की वैल्यू और आप फर्दर डिवाइड करें तो इसको फोर पाई एप्सिलॉन नॉट, ये सभी को रट्टा मार रखी, सबको याद है ये, लेकिन इनके न्यूमेरिकल जब आते हैं ना, जब आप थोड़ा सा घूम जाते हैं तो वो हमारा मेन अप्रोच न्यूमेरिकल सोल्व ही करवाना रहेगा आप लोगों के साथ में। अब यहाँ लेकिन ये बात ये है ना कि हमें छोड़ना भी कुछ नहीं है, तो सारी चीजें आप लोगों के साथ में मिलकर चलनी पड़ेंगी। तो ये जो एप्सिलॉन नॉट होता है इसको हम बोलते हैं परमिटिविटी। क्या बोलते हैं इसको? Permittivity of free space. अभी ध्यान रखें कि मैं सिर्फ फ्री स्पेस की बात कर रहा हूँ, आगे जब मैं मीडियम वगैरह उसके अंदर में जो है इंसर्ट कर दूंगा, मान लो मैंने चार्जेस को पानी के अंदर में रख दिए, चार्जेस को केरोसिन के अंदर में, अल्कोहल के अंदर में रख दिए, तो कैसा वहां पर बिहेवियर होगा, वहां पर कैसी फोर्स जो है वो एक्ट करेगी, बहुत डेप्थ में जाके वो चीज़ समझाऊंगा। आपने कभी भी किसी बुक के अंदर में एटलीस्ट वो चीज़ें नहीं पढ़ी होंगी। पूरा जो हमारे पास में प्रैक्टिकल एप्लीकेशंस होती है ना उनकी, वो मैं आप लोगों को समझाने वाला हूँ आगे। तो इन वैल्यूज को आप लोग ध्यान रखेंगे। कई बार पूछी गई है ये कि जो हमारे पास में एप्सिलॉन नॉट है इसकी वैल्यू होती है eight point eight five into ten raise power minus twelve, सभी ने रट्टा मार रखी है। और ये जो पूरा के है इसकी जो वैल्यू होती है वो हम लिखते हैं nine into ten raise power nine. आपको ज्यादातर केसेस के अंदर में डायरेक्ट यही वैल्यू जो है पुट डाउन करनी पड़ेगी, तो आप इसको याद रखें। अब कहानी कहाँ फंसती है, ये वैल्यूज तो सभी को याद है, लेकिन इनकी यूनिट्स के साथ में ना गड़बड़ हो जाती है, एग्जामिनर इनके यूनिट को थोड़ा गड़बड़ करके देता है। तो इसका जो यूनिट होगा आप यहां से देख सकते हैं, इधर ये फोर्स है तो आ गया न्यूटन, सॉरी कौन से की बता रहा हूं मैं आपको, इसके अंदर में एप्सिलॉन नॉट की वैल्यू बता रहा हूँ, ये एप्सिलॉन नॉट है ना, ये इधर जाएगा तो ऊपर चार्जेस हैं, तो चार्जेस का हो गया कूलम स्क्वायर इंटू में न्यूट पर मीटर स्क्वायर। और जब यहाँ पर आप कैलकुलेट करेंगे तो ये रहेगी न्यूटन मीटर स्क्वायर पर कूलाम स्क्वायर। तो ये दोनों यूनिट्स आप लोग को बिल्कुल याद होनी चाहिए, कौन सा किसके साथ में है वो भी आप लोग को जो है वैल्यूज से खाली मतलब नहीं रखना है, वैल्यूज तो सभी को याद है, कई बार ये पावर जो है उसको वो चेंज करके दे देगा, लेकिन आपके जो न्यूमेरिकल्स आएंगे आपको डायरेक्टली अपनी nine into ten is power nine values जो है पुट डाउन करनी पड़ेंगी। मैक्सिमम केसेस के अंदर में मैं आपको सौ ट्रिक्स दूंगा, आपको कभी ये चीज़ें रखने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, वैल्यू रखे बिना आपके क्वेश्चन जो है वो सोल्व हो जाएंगे। क्या टेक्निक्स होती है और किस तरह से एग्जामिनर जो सोच के उन क्वेश्चंस को वहां पर डालता है, तो वो भी आप लोगों को मैं समझाने वाला हूँ। तो आगे बढ़ूं उससे पहले मैं कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें जो है वो आप लोगों के साथ में और डिस्कस कर लेता हूँ, क्योंकि जो छोटी छोटी इनके साथ में टर्म्स बनती हैं, मतलब बेसिक आप ये बोलो कि जो कूलम्ब लॉ आपने पढ़ा है उसकी कुछ प्रॉपर्टीज होती हैं और उन प्रॉपर्टीज पे आपकी बहुत अच्छे से स्ट्रेंथ होनी चाहिए, तभी आप अपने क्वेश्चंस को बहुत ईजिली और स्मूथली सॉल्व कर पाएंगे। पहला चीज ये बोलता है कि भाई आपने वो चीजें जो अभी तक हम मैंने पढ़ाई है ना, फटाफट जो अभी चीजें आप लोग को यहाँ पर मैंने रिवाइज करवाई थी उन्हीं को मैं स्टेटमेंट के फॉर्म में आप लोगों के साथ में लिखने की कोशिश करता हूँ। तो पहली चीज यहाँ पर बोली जाती है कि जो इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स होती है वो हमेशा कि, किस में लगती है, टू डिफरेंट चार्जेस के ऊपर में लगती है। मैंने बॉडीज नहीं बोला है, दो चार्जेस जो है उसको बोलने का सीधा सीधा सिग्निफिकेंस ये होता है कि बॉडी होगी उसी के ऊपर में चार्ज जो है डेवलप होगा। ऐसा होता है नहीं कि हवा में कहीं लटके में चार्ज मैंने ला के रख दिया आपके पास में, कोई ना कोई बॉडी होगी वो जिसके ऊपर में चार्ज होगा। तो आप पहला पॉइंट नोट करें कि जो इलेक्ट्रिक फोर्स है वो act between two different charges, दो डिफरेंट चार्जेस के बीच में जो है वो लगता है, ठीक है। अब दूसरा पॉइंट इसके अंदर में नोट करेंगे, मैग्नीट्यूड जो फोर्स का है वो सेम रहता है और डायरेक्शन जो होती है वो क्या होती है चार्जेस की, direction of force is opposite. किसके केस में, जब हमारे पास में सेम चार्जेस हो, एक जैसे चार्ज हो, यानी पॉजिटिव पॉजिटिव नेगेटिव नेगेटिव, और जब नेगेटिव चार्ज हो जाएगा तो उसके अंदर में क्या रहेगा वो, तीसरे केस में बात करें मैग्नीट्यूड तो हमारे पास में फोर्स का सेम रहेगा, लेकिन जो डायरेक्शन है वो क्या हो जाएगी, direction of force, direction of force जो हमारे पास में क्या रहेगी वो अट्रैक्टिव हो जाती है उसके अंदर। और अट्रैक्टिव होने का मतलब भी वहां पर यही है कि वो हमारे पास में क्या आ रही है, एक दूसरे के अपोजिट आ रही है, यानी एक दूसरे को खींचने की कोशिश कर रहे हैं। वो उसके बारे में बात करें पॉजिटिव की तरफ में तो उसको इधर लेके आएगा। देखो ऐसे केस में बता रहा हूं मैं, ये जो चीज समझा रहा हूँ, जब आपने दो सिमिलर चार्ज रखे तो ये इधर इधर भगा रहा है, ये इसको इधर भगा रहा है। जब आपने दो डिसिमिलर चार्ज रखे, एक पॉजिटिव एक नेगेटिव रखा, तो इसको इधर खींच रहा है, ये इसको इधर खींच रहा है। तो अट्रैक्टिव फोर्स होगी जब हमारे पास में मैग्नीट्यूड तो दोनों सेम रहेगा, लेकिन अट्रैक्टिव हो जाएगी जब कौन से रहेंगे, एक नेगेटिव और एक पॉजिटिव चार्ज जब जो है हमारे पास में रहेगा। तो इसकी जनरलाइज जो डेफिनेशन दी जाती है वो यही कह दिया जाता है कि जो मैग्नीट्यूड रहता है वो सेम रहेगा, direction of opposite of the same charges. जो चार्जेस हमारे पास में सेम है तो उनकी डायरेक्शन जो है वो क्या रहेगी, एक दूसरे के अपोजिट रहती है। नेक्स्ट बात करें फोर्थ पॉइंट को लेकर, तो अभी जिसके ऊपर में मैंने आपको कहानी सुनाई कि ये जो फोर्स है, इलेक्ट्रिक फोर्स है, वो हमेशा और हमेशा लगती है along the along the line joining, along the line joining along the line joining the center of center of two charges. दो चार्जेस के सेंटर को जो जोड़ती है लाइन, ये वहीं पर लगती है, ठीक है। तो इस तरह से हम ये बोल सकते हैं कि इस पॉइंट के थ्रू कि जो इलेक्ट्रिक फोर्स होती है वो क्या होती है, या फिर कूलम फोर्स जो होती है वो क्या, कूलम्स लॉ से हमें जो फोर्स निकल के आती है इज ए सेंट्रल फोर्स। क्या होती है ये? सेंट्रल फोर्स होती है। ओके, नेक्स्ट बात करें कि जो फोर्स होती है, इलेक्ट्रिक फोर्स जो होती है, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स होती है, ये क्या होती है? कंजर्वेटिव होती है। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, काफी काम आएगा हमारे, इस पॉइंट को आप अच्छे से नोट कर लेंगे। ये अपने आप में क्या होती है? कंजर्वेटिव फोर्स होती है। कंजर्वेटिव फोर्स, जब मैं आगे ये कहानी इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि जब मेरे को वर्क एनर्जी थ्योरम का यूज करना पड़ेगा तो मैं इस कॉन्सेप्ट को आपको वहां पर रिलेट करूंगा ताकि आपके क्वेश्चन को बहुत छोटा कर सकूं, सो ट्रिक्स के साथ मैं आपको समझा सकें। तो ध्यान रखिए, electric forces are the conservative forces, और ये इसलिए बोला जाता है कि ये पाथ के ऊपर में डिपेंड नहीं करती है, पाथ इंडिपेंडेंट। अभी आपको छोटी छोटी ये जो कहानियां बताई जा रही है ना, ऐसे लग रहा होगा कि पता नहीं क्यों यहाँ पर भी हमें सिखाई जा रही है, हमने तो ये सारी चीजें रट रखी हैं। भाई रट रखी हैं, लेकिन उनको मैं रिवाइज करवा रहा हूँ अभी आगे बहुत क्वेश्चन इनके ऊपर में करने अपने को और क्लैरिटी लाने के लिए। तो छोड़ना कुछ नहीं है, करना सारा कुछ है, तो इसलिए करवाना पड़ रहा है। तो फोर्स जो था उसका मैग्नीट्यूड आपने देखा कि K into Q one Q two divide by R square होता है, और ये आर आपको पता ही है कि दोनों के सेंटर जो मिलाते हैं आप उनके बीच का जो है ये डिस्टेंस होता है। तो आर ये हो गया, Q1 चार्ज ये था, Q2 चार्ज ये था, तो ये फोर्स हमने इसकी निकाल लिया है। चलो अब देखो जो कहानी बताई जा रही है। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट इसका <clears throat> इसकी जो लॉ की स्टेटमेंट है, प्रॉपर्टी है, वो ये है कि मान लो कि एक चार्ज मेरे पास में Q1 है, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये, और ये चार्ज है Q2। बहुत पेशेंसली सुनना है इसको, पेन ड्रॉप कर दो थोड़ी देर के लिए। दो चार्जेस हमने देखे, ये चार्ज को मैं पकड़ता हूं तो ये इस चार्ज के ऊपर में इस डायरेक्शन में फोर्स लगा रहा है, ठीक है भाई। इसको मैंने बोल दिया कि force on sorry force on two due to one, ये हम बोल सकते हैं भाई Q1 के कारण में Q2 पे जो फोर्स लग रही है, या फिर आप ये बोल दो कि force due to one on two. फिर आप यहां से करें, इसको पकड़ें और इस पे फोर्स लगाएं, तो आप यहां से बोलेंगे कि ये force due to two on one, ये हो गया। एक दूसरे के ऊपर में फोर्सेस लगा रहे हैं। ये पहला चार्ज माना, ये दूसरा चार्ज, इसका मैग्नीट्यूड था मेरे पास में मान लो पांच न्यूटन, इसका न्यूटन भी था मेरे पास में पांच न्यूटन, क्योंकि इक्वल एंड अपोजिट फोर्सेस लग रही हैं भाई, चेंज तो होने का कोई मतलब है नहीं, इक्वल एंड अपोजिट फोर्स यहाँ पर जो है वो लगती रहेंगी। अब एक नया बंदा आया, नया को चार्ज था, उसने इसको यहाँ पर प्लेस कर दिया।
यहां पर ये चार्ज जो प्लेस कर दिया। अब देखो ये मान लेते हैं कि तीन नंबर चार्ज है, तो यहां पर भी चार्ज की इंटरेक्शन होगी, Q2 भी इसके ऊपर में इंटरेक्ट करवाएगा, यानी कि हर तरीके से चाहे मेरे पास में एक चार्ज है, वो चार्ज उसके आसपास में जितने भी चार्जेज, उस सिस्टम के अंदर में जितने भी चार्जेज हैं, सबसे एक फोर्स को फील करेगा। पॉइंट टू बी नोटेड, जितने भी चार्ज उस सिस्टम के अंदर में सब के सब उसके ऊपर में फोर्स लगाएंगे। जैसे यहां पर आप देखो तो ये जो था इसके ऊपर में फोर्स लगा रहा है इस डायरेक्शन में, ये फोर्स लगा रहा है इसको इस डायरेक्शन, क्योंकि मैंने सेम चार्ज यहां पर रख दिया है। ठीक है, मैं पॉजिटिव रख दूं नेगेटिव रख दूं, वो आ, कुछ भी आप रख के बात कर सकते हैं, लेकिन फोर्सेज जो है वो एक दूसरे के अपोजिट डायरेक्शन में चल रही होंगी। वो इसको इधर खींच रहा होगा तो वो उसको उधर खींच रहा होगा। ठीक है, वो, वो हमारा पर्सपेक्टिव होता है कि हम किसके रिस्पेक्ट में बात करना चाह रहे हैं। तो ये फोर्स मैंने कहा कि ये force on force due to one on three, और ये हमने बोल दिया कि force on due to three on one, ये फोर्स आ गई है। तो ये फोर्स जो था, ये मान लेते हैं सिक्स न्यूटन है, ये भी सिक्स न्यूटन है, क्योंकि इक्वल एंड अपोजिट फोर्सेज है। तो आप ये बताओ कि इस नए चार्ज के आने से जब ये चार्ज यहां पर पहुंच गया है तो क्या ये पांच न्यूटन के अंदर में कोई चेंज आया? क्या इस पांच न्यूटन के अंदर में कोई चेंज आया? या फिर मैं पहले इस Q2 को हटा दूं थोड़ी देर के लिए और मैं Q1 Q3 की कहानी पढ़ूं, तो क्या इस सिक्स न्यूटन के अंदर में कोई चेंज आएगा? इस सिक्स न्यूटन के अंदर में कोई चेंज आएगा? कोई भी चेंज नहीं आएगा। फर्स्ट थिंग, अगर दो चार्जेस के ऊपर में जो इंटरेक्शन हो रहा है तो उनके बीच में लगने वाला फोर्स इंडिपेंडेंट है। Force between two between two charges independent of third charge. फिर भाई इससे चेंज क्या आएगा? इंडिपेंडेंट ऑफ थर्ड चार्ज। तो इससे चेंज क्या आया? इससे सिर्फ और सिर्फ एक चेंज यह आता है कि जो नेट फोर्स हमारे पास में निकल के आएगी उसकी डायरेक्शन चेंज हो जाती है। आई रिपीट, जो मेरे पास में नेट फोर्स निकल के आएगा उसकी डायरेक्शन हमारे पास जो होती है वो चेंज हो जाती है इन सब के इंटरेक्शन के साथ में। The net force direction changes, force direction changes. अब देखो इस केस की बात, ये फोर्स इस डायरेक्शन में लगा रहा होगा इसको, ये इधर धकेलने की कोशिश करेगा टोटल, ये वाला चार्ज इसको इधर धकेलने की कोशिश करेगा। लेकिन हुआ क्या, इस चार्ज को इधर जाना चाहिए था इसकी वजह से, इस चार्ज की वजह से इधर जाना चाहिए था, लेकिन ये जा कहां रहा है, यहां पर जा रहा है। तो केवल और केवल क्या हुआ, जो नेट फोर्स हमारे पास में निकल के आई उस पर्टिकुलर चार्ज के ऊपर में, उसकी जो है वो डायरेक्शन चेंज होती है खाली उसके अंदर में, और बाकी कोई भी चेंज नहीं आता है, उसके मैग्नीट्यूड के ऊपर में कोई भी चेंज नहीं आता है। उम्मीद करूंगा यह पॉइंट बहुत क्लियर हो गया हो गया, और आगे न्यूमेरिकल्स आएंगे तो और अच्छे से क्लैरिटी इसके ऊपर में आएगी। जैसे मैं आप लोगों को ये बताऊं, जैसे ये मेरे पास में एक स्क्वायर है, स्क्वायर के ऊपर में चार्ज है Q Q Q Q, तो ये Q है क्योंकि मैंने कहा कि जितना भी चार्ज उस आइसोलेटेड सिस्टम में होगा, लिख देता हूं मैं इस पॉइंट को ना, क्योंकि सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, जितना चार्ज आइसोलेटेड सिस्टम में होगा, सिस्टम में होगा, वो फोर्स लगाएगा, फोर्स लगाएगा अदर चार्जेस पर। तो यहां पर हमें देखा कि ये एक Q है, ये Q है, यानी कि चार चार्जेस हैं मेरे पास। तो मैं किसी भी एक को कंसीडर करूंगा ना, इसको मैंने फिक्स कर लिया तो ये भी इस पे फोर्स लगाएगा, ये भी फोर्स लगाएगा और ये Q भी फोर्स लगाएगा। बहुत से लोगों का यहाँ पर डाउट होता है ये तो लाइन से ज्वाइनिंग नहीं, अरे भाई लाइन से तो हमने अपने तरीके से बना रखा है ना, इनके बीच में ये भी तो दूरी बनी हुई ना, दो चार्जेस के बीच में आपने दूरी पाई और चार्जेस मिले आपको, इसीलिए तो कूलम्स लॉ आपको पढ़ाया जाता है कि ये जो आर आप लेते हैं ना, यहाँ पर जो कंसिडर करते हैं, भाई कहाँ गया हमारा कूलम्स लॉ, जो आर यहाँ पर ये कंसिडर करते हैं, इसीलिए एक कहानी बताई जाती है कि दो चार्जेस के बीच में अगर सेपरेशन है और दोनों साइड में चार्जेस रखे हैं तो उनके ऊपर में एक फोर्स लगेगा, कंफर्म है ये, और वो फोर्स की वैल्यू जो है वो ये दी जाती है। तो ये देखो इनके बीच में दूरी भी तो है, देखो ये बेशक हमारे पास में उसके डायगोनल के बीच की दूरी है वो, लेकिन दूरी तो है, जरूरी नहीं है उनको हमने आपस में जोड़ रखा है, ये तो अपने अपनी सहूलियत के लिए इन चार्जेस को एक स्क्वायर के ऊपर में रख दिया। मैं ऐसे बोलता है एक चार दो चार तीन चार, ये हो गया, चार चार्जेस मैंने दे दिए होते तब कैसे करते, तब भी तो ये बोलते कि ये इस पे लगा रहा है, ये इस पे लगा रहा है, ये भी तो फोर्स लगा रहा है, और फाइनल जो इन तीनों फोर्सेस का जो रिजल्टेंट आएगा वो कहाँ जाएगा, इस डायरेक्शन में चला जाएगा। तो फोर्सेस तो ये इसको धकेलने की कोशिश कर रहा था, ये इसको धकेलने की कोशिश कर रहा था, वो फोर्सेस इंडिपेंडेंट है तीसरे चार्ज के कारण या चौथे चार्ज जो भी रखे हैं उसके पास में, लेकिन जो चेंज क्या होगा, नेट फोर्स की डायरेक्शन जो है वो हमारे पास में चेंज हो जाएगी। तो डायरेक्शन क्या गई हमारे पास, इस डायरेक्शन में जो चार्ज वो निकल कर आ जाएगा। अब लास्ट और बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है जिसके बारे में आगे मैं डिस्कस करूंगा इस पूरी कहानी को लेके, वो ये बोला गया है कि नेट फोर्स जो निकल के आता है, net force depends on medium, depends on medium. अभी देखो एक फॉर्मूला था आपको one by four pi epsilon naught Q one Q two divide by R square आपको दिया जाता है। और ये मैंने क्या बोला था, परमिटिविटी, यानी कि वो इलेक्ट्रिक फील्ड को कितना परमिट करता है अपने अंदर से जाने के लिए। तो ये जब डिपेंड कर रहा है वो कहीं ना कहीं मीडियम के ऊपर में डिपेंड कर रहा है। अगर मैं फ्री स्पेस की बात कर रहा हूं तो ये है मेरे पास, अगर मैं आगे बात करूंगा कोई मीडियम इसके अंदर मैं इंसर्ट कर दूंगा, मैं वाटर के अंदर में रख दिया, अल्कोहल के अंदर में, केरोसिन के अंदर।
कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए photonics को और करें अपने TGT and PGT physics का सपना साकार। Download the app now.